आरजडी ने चिराग पासवान की पार्टी लोक जंशक्ती पार्टी में तूट की भविश्चिवाने की है आरजडी नेताहू ने कहाए कि BJP चिराग की पार्टी की तीन सांसदों को तोड़ने में लगी है आरजेडी की दावे पर एलजेपी आरवी और बीजेपी की ओर से पलटवार किया गया है सवाल है कि चिराग तले कौन अंदेरा फैलानी की कोशिश कर रहा है और आखिर क्यों इस रिपोर्ट में देखे क्या फिर से तूटेगी चिराग की पार्टी बिहार की सियासत में एक बड़ फिर ये सवाल हिलोरे मार रहा है इसकी वज़ा है आरजेडी की ओर से चिराग की लोगजनशक्ती पार्टी रामविलास में तूटकी भविश्यवानी आरजेटी की और से दावा किया गया है कि बीजेपी चुराक की पार्टी के तीन सांसदों को तोड़ने में लगी है रोपे पेन बबूल कातवाम कहां से हुई उनको पता है कि पिछली बार लोगजन सक्ति पार्टी को कई टुकडों में तब्दिल जीन लोगों ने किया और जो लोग उस भूमका में सक्रिये थी और वोही लोगों को आपने टिकट दिया तो जो जीत के आये हैं दो महला एक पुरुस उनकी स्थिती क्या होगी तो सब को पता है चिराक की पार्टी को लेकर आरजडी के ओर सिकी गई भविश्वाने के बाद बिहार की सियासत में उबाल आ गया है लोग जन्शक्ति पार्टी रामवलास के सांसद अरुन भारती ने आरजडी पर पलटवार किया है अरुन भारती ने कहा कि आरजडी भ्रामक खबर फैलाने का काम कर रही है NDA गडबंधन पूरी तरह से एक जुट है उसे कोई तोड नहीं सकता हम राज़त की इस चाल को उजागर करते हैं और साथ तोर पर कहना चाहते हैं कि हमारा गडबंधन NDA के साथ अटूठ है और हम मिलकर देश की प्रगती के लिए काम करते रहेंगे लज़ेपी रामविलास को लेकर आरज़ेडी के दावे पर बीज़ेपी के राष्ट्री प्रवक्ता शाहनवाज हुसें ने भी पलट वार किया है शानवाज ने कहा कि आरज़ेडी अपनी पार्टी पर ध्यान दे अफवाफ फैलाना बंद करें और ये देखें कि उनके पार्टी के लोग छोड़कर आखिर क्यों जा रहे हैं चिराग की पार्टी के सांसदों के साथ साथ बीज़ेपी ने भी आरज़ेडी के दावे को बकवास बताया है और आरज़ेडी नेताओं को भ्रहम ना फैलाने की नसीहत भी है विसी विपाक्ष को इस तरह का दावा करने के मौके उल्पाच असहमती के बाद मिला जो चिराग पासवान ने बीज़ेपी और किंद सकार के फैसले बर जताया था निउज़ेडीन के लिए पटना से रवी एस नाराइन के साथ ब्योर रेपोर्ट चिराग पासवान ने अपनी पार्टी में टूट की खबर का खंडन किया है चिराग पासवान ने कहा है कि काठ की हांडी बार बार नहीं चड़ती है जो इस तरह की मंशा पाले हुए हैं वो भ्रहम में हैं साथी उन्होंने विपक्ष पर भ्रहम फैलानी के साज़िश रचने कारुप लगाया है आज की तारीक में जो विपक्ष के द्वारा ये भ्रहम फैलाया जा रहा है मेरी पार्टी और सांसदों को लेकर ये उसी साज़िश को हवा देने की सोच है जो 2021 में रची गई थी और जिसकी वजह से इन लोग को लगा था कि शायद चिराग पासवान को ये लोग समाप्त कर देंगे पर ना उस वक्त ये लोग चिराग पासवान को समाप्त कर पा लोग सोचते हैं कि पार्टी में इस तरीके की तूट हो वो अपनी ख्वाहिशों को पर देने का काम कर रहे हैं वो ऐसा चाहते हैं कि ऐसा हो पर किसी की चाहत से कुछ हो ऐसा होता नहीं है उनकी ख्वाहिश जरूर है कि उनको तसली मिलेगी अगर ऐसा हो पर अफसोस काट की हानडी बार-बार नहीं चड़ती है तो इस बार ऐसा कुछ होने वाला नहीं है आईए अब जानते हैं कि वो कौन-कौन सी पांच सहमती है जिसकी वजह से आरजेडी को चिराक की पार्टी में तूट की भविश्वानी करने का मौका मिल गया यह आपको ग्राफिक्स के जरीए बताना चाहेंगे कि आखिर वो कौन-कौन सी बात है देखे पहला है कोटे में कोटा की सुप्रीम कोट के फैसले पर अलग स्टैंड रखा यानि कि चुराक पास्वान ने जब सुप्रीम कोट की तरफ से कोटे में कोटा देने की बात सामने इस पर उन्होंने आलग स्टैंड रखा और दूसरा वक्फ बोर्ट बिल को जेपी सी में भेजने की मांग चुराक पासवान ने रख दियो और तीसरा लेटरल इंटरी में नियुक्ती के मामले पर केंद सरकार को घेरा इस मामले को लेकर के भी केंद सरकार के खिलाफ इन्हों ने किया और ये आपको ये सब इन्होंने जो समयति जताई है इन मामलों पर इसको भी आपको आगे समझाते हैं और देखे समझाते हैं ये भी कि चिराग तले अधिर आखिर कर कौन रहा है तो देखें बियार में अगले सार वदान सभा का चुनाव होना है दोहजार पूरी तरह से एकजुट है और वो एन्डिय के साथ मजबूती से खड़े हुए है